चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं पुछ काम में लगा पुछ काम में लगा पुछ काम में लगा हूं सब्सक्राइब कर ददो जाको लारे ड़यक वथिल्च परेस उसांच ही मटीक होahu तैंच सर्काया करना लाओ भारत करहा हूं अज़िए बता अनृकों कि लुखुष कोई दा करने काम में रा से निल भारत को ने अपले को मोरे आज आएगा है। ते शिक्षिन साहे। ते जानने में अभी मिनन्सी करते कि तनी आपले मार जदर शुर्बर मौनो बता है। अपने को बहुता है। आप बोलें को मैं समस्ता हूं। बोलने का भ्यास बहुत कंगा। इसे हिंजे में बात करता हूं। आपको हिंजे समस्ते हैं। जहां पर समझ यह नहीं आएगा तो आप मुझे पूछना के यह बात सर्मिप में नहीं आए। पूछेंगे तो मुझे भी स्कित्मे को मिलेगा और आपको ज्यादा अच्छिकस कि समझती है। मुझे आपसे बात करनी है, जो मिश्र मुझे दिया गया है, वो ये है, कि हमारे परिवार में ऐसी प्या करें हम व्यमस्ता, कि हमारे बच्चे आदर्श हो, आदर्श बच्चे हमारे परिवार से लिखलें, समाज के लिए, देश के लिए, राश्न के लिए, धर्म के लिए, इस विशर पर मुझे आपके बात करने को पहा गया। और ये विशर बात करने के लिए मुझे आपके पास या आपके साथ कम से कम छे साथ देंटे का समय बिता रहा है। तो मैं बो बातें चाहता हूँ, एक आप बोर ना हो और मुझे बात करने में आनंद रहे, ये दो में एक साथ कैसे हो, तो फोल फोल ले हम बात करें, फिर उसके बात प्रशनोत्तर करें, फिर फोला विश्रांती ले, फिर बात करें, फिर प्रशनोत्तर, फिर विश्रांती, ऐसे करके ही अच्छ इसके होगा, ठीक है, मैं फोला भूलूगा, फिरा प्रश्णोत कर करेंगे, और फिर फोले जिठांटी लेकर, फिर दुबारा से दिलेंगे, फिरवाद करेंगे, ऐसके ही चादेगा, शाइद दो या तीम सक्त्र में, फिसाथ देंके का समय पुरा हो जा है कि हमारे परिवार के पच्छे की आधर्ष होगे, इसमें कोई जो राएं में हो, हमारा परिवार अगर आधर्ष है, हमारा कुटूप अगर आधर्ष है, तो हमारे पच्छे की सवाधर्ष होगे, कुटूप आधर्ष है, इसका मुतलब क्या परिवार आधर्ष है, इसका अर्फ क्या ? आप बताएं के कोई आप अपप्धित अव्वास को आदर्श मानें उसके जिये क्या आता है ? इस बात को आप कहींगे कि हमारा पूट में बादर्श है अबर ऐसा आदा है ? बोलें हैं आप ? बताएं, मराटी में बोलें किसमस्पान गॉत हमारा कोचों बादेशने, ज्यादाए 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 विचार दिये गया है जिए जो लिग आधर पर जीद्या उन्हें आधर शपहते जाई देवारावागा क्यों अधियर नमस्कार आवागा वो किने कहीं काम सैंदितलत अधिया ज्यादाए देजे आई आपकें आपकें करेंगें, आप बोले कोड़, पराटी कोड़, पीछे, पीछे से कोड़, जो मन में आपकर वो बोली, जिरुदी नहीं है कि वो बोलना आदर्श हो, आपको सोचते हैं आपको मन में ऐसा बोली, कि ऐसा परवार आदर्श हो, जिरुदी नहीं हो, आपको मन में आदर्श हो, जिरुदी नहीं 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 नहीं तो माज़े को दिशुता पुटतरी दाव भी उपड ल्यास्के, तिमा बुटतरी बस ल्यास्के, करूं तार्ट्यानीसा निज्टकी रसनाची दुष्परिना, तिया आमी तेंचा आदस्वी मंदार मनार जिजला, आने आमी आदस्वी दिवन जरूला, आतो माज़ा ह मेरी दिश्रै को रहने, सफ मदाइकरा, आमी वाइकरे। आज आमी वेसवर मुटतर जालो, आने आवा मधी वेस्थनलोपा अहे। करेंचा करेंचा जुको दूर था 220 schw दूर था जए। आमज़े जह कं सुन खार थेज़े ृंभोलममेल को मुटतर थेज़և। हा, हा गुलीन संस्त्रत के मातर दे ओबोड्य। जो चाह शुथर सांगिटले आए चाह प्रमनाजे कुछुनाइं जून्ती नीज़ए कि गडुत दें जब दें विए जब्रमेन रदरर्श नाँन और ठाविए क्यों हो तो गोई और किसी को दिविया है इसी बात को गोई गोई आप आप देंक बस चलिए अब शुरू करते हैं मैंने ये जान भूच के आपसे बात कहा कि आप इस बोले मुझे भी अग्लादा लगे पुर्व permitted गढ़े आपका मांके हैं सोचते हैं कैसा आपके इसमे विचार आता है बहुत अच्का विचार है सभी के विचार अच्के हैं रबाकेश में आदर्ष कुट ऑन्यरा परिवार की तो परिभासा है वो ये इंप वो इसकी कही है हमारे भारत में सकतों के आदर पर उत गाषा है शास्त्र समस्के है आपने देश्ट में लिखे गए है और जिनों ने लिखे है कोई साधर्ण लोग नहीं है वो महान लोग है जिनों ने लिखते हैं दातबोर जिनों में लिखा आप जानते हैं समर्थ रामदास समर्थ स्वामी रामदास यानेश्वरी जिनों में लिखा संत यानेश्वर् गीता बगवान कृष्ण ने बोला अर्जुर को और व्याद दी में लिखा उसको तो ये सब शास्त्रों को लिखने वाले जो महान महा ब को देखत ही हो था है उतलों ऑफ DON द्रापय वाड़ का प्रृजित ही अजिवार है और परिवार है जो परिवार दैविक और भोटिक दुखों से दूर है और दूसरे परिवारों को दैविक और भोटिक दुखों से दूर करने के काम में लगा हुआ है वो परिवार आगे शुर्ड यह है परिवाश्ड रिग्वेश्ड में यह परिवाश्ड सबसे परिवाश्ड परिवाश् पिर उसके बाद अज़वग जीता में आई राम चेरित मारस का नाम आपने सुना है बहुत बड़ा शास्त्र है दो स्वामी कूल की दास का लिखा हुआ वहां पर ये परिभाशा आई वानुत रामाये हैं हमारे देश में फिर वहां ये परिभाशा आई और ऐसे करते करते दाखबोर में आई ज्याने शोरी में आई और अंत में यहां तक आई जबने आपके बात करा कि भारत देश में आदर्ष परिवार का माले जो परिवार को देहिक दुख ना हो दैविक दुख ना हो भौतिक दुख ना हो ये एक बार और वो परिवार दूसरों के दैविक दैविक और भौतिक दुखों को दूर सब्ले का काम करें वो आधर्श करें भीत दोटो कोई भी जूशति हैं, अब जेरा देखें परिवाश्या त्रुपा की यहाँ हैक, परिवाते की शानी किल्फ़ लुट ठीक हिसलिए वक्ति के व जल्पिना की वलाधा की लुट dinheiro किल भूड कीता बतनर में इदक हैं तो कोई भी बीमार नहीं होना तो एक भी उन्मे बीमार नहीं हो, सभी स्वस्प हो, सभी निरोगी हो, सभी का आरोग ये अच्छा हो, तो ये बार कोई एक, दूसरा देविग दुख, देविग दुख समस्के हैं, देव का दिया हुआ दुख, भगमान का दिया हुआ दुख तो मुकस परिवार दे होना देव दुक्तन के, धर्थी कंफ वाग गया भोक दुक्तन के, हमारी दव को द ब्लक्त गने हुए यह हमारा दो नहीन, है देगन का भी रही नहीन है . भाधवान वन हो फिरने मैं मनेया …. यह तो देव का दुख है। या तो धर गेल गया। धरती कमप नहीं आया, फिर कि धर गेल गया। ये तो कुछ देव का दुख है। या तो आपके धर में कोई ऐसा हो जाए, कुछ ऐसा हो जाए, जहाँ आपके रहेने की परिम्टती जिमना everyday. तो वो कि तो परीवाद हुई देर का दुख दूसरा देव का दुख और पिसरा भोटिक दुख जरीवी देवजगानy परिवाद में घरीवी अगर बहुत है परिवाद में बिरूट गारी बहुत है कैसे नहीं है खाना खाने के लिए रोटी कठा करने के लिए कुछ काम करने के लिए कैसे लगते हैं वो नहीं परिवाद तो वो है भौतिक दुख कापड नहीं है कहने को शरीर पर कापड नहीं है पहां लेको हमें ताहिये लेकिन नहीं है तो वो बहुत इत्लुक है मांगो हमें स्करेंट की आवश्चता है बीज ताहिये लेकिन नहीं है ये बहुत इत्लुक है हमको कंठे की हावा के लिए लेकिन पंखा नहीं है तो ये बहुत इत्लुक है जो शरीर को आवश्चत है स्वास्ति के रूप में ऐसा नहीं होने से बहिए दुख और जो हम सब परिवार को आवश्चत है ऐसा नहीं होने कर देव का दुख ये तीन दुख जिस परिवार में नहीं होते हैं, वो परिवार आधा आजर होता, आधा वने पशास्तर का, और आगे का पशास्तर का आजर होने के लिए दूसरा सूर्प है, कि जो परिवार के लोग खुछ सुपी हैं, जिनको दुख नहीं हैं, और दूसरों का दुख जूर करने का प्रयास कर रहे हैं तब हम कहते हैं कि वो आधर्ष कर रहा है आपको शरीर का दुख नहीं है माले आप मिलोगी हैं स्वख्थ हैं अब आप दूसरों को भी स्वख्थ बनाने के लिए काम कर रहे हैं या प्रयास कर रहे हैं आप करिए कि आप आदर्श हैं। अगर आप अगर जरीब नहीं, आपके पास पैसार है, आपके इस धन है, और दूसरे जरीबों के लिए वो पैसे का वाफर कर रहे हैं आप, या उनकी मज़द कर रहे हैं, तो आप आधर्श हैं। और भंगान ने कोई धुख आपको दिया, उस धुख से आप बाहर निकल रहे जैसे किलाली में भूखन पाएं, याद में आपको लादूर नहीं, अब किलाली के लोगों ने अपने घर बांग रिये, ठीक है, फोड़े उनके बाद उत्तरकाशी में भूखन पाया था, किलाल अब किलाली के लोगों उत्तरकाशी गएते, घरवान ने कुले, मैं भी उनके साथ आप, तम मरी कहादा है कि आप आदर्श लोगों है, अपना देवदुख आपने खत्म किया, अब दूसरों का जो देवदुख है, उसको दूर करने के लिए आप लाटूर उसे चल्ब कर गएज, अब लाटूर और उसको काशी बएजों, थिन हजार किका दूरीकी तीज दूरी है, फिर भी वो गएज है, तो हम अपने दुख दूर करें, सब से पहें, फिर दूसरों के दुख दूर करने के लिए कोशिश करें, तो हम मामने लिए के हम आद अब शी परिवार मे दुख की करेके हैं दुनिया में, देरिक, देरिक और वर्ट, ठीक है, अब मैं आप से लिए पूछना से आता हूँ, आप जिसमें लोग यहां बेखे हैं, आपको भर्टिक दुख है, आपो, खाने को रोटी मिलती है ना, बात मिलता है ना, नरण मिलता है कामिकर, बाजी पा अब मैं से लWasघा है, तो बहुते दुख तो ली आता है, आप के आपको है, नहीं को इसका वाल ने भूती दुख के नगी करे है जब है नहीं को दाप सो करण है हम है मात में दो दुखें को दाप करेंगी जह को दुख है देहित दुख है शरीर तो दुख है कोई क्रास्क है बिमारी है रोग है कुछ है कोई को दोगी है नहीं है तो भी बात करने का खतर है है आई को पुछो क्या देहे दूट है अचा किस को बोटे में दर नहीं है अच्छा किस को बोटे में दर नहीं है कितनी आई वागत आई यहां रहती है जो तो गोटे का प्रास्क है अच्छा एक दो एक चार्ट पांट छे स्टार आठ नौ दस यारा बारा बारा आई ने हाथ रिशा किया ताई ने किसी ने उत्रा नहीं किया इसका वाले ताई को बोटे को बोटे मासिक पारी का प्रास किस किस ताई को है प्रास किस किस को है मासिक पारी का प्रास किस ताई को है एक दो फ्कारण हो बारा से शेखे फवता सोल जस्क्राण PostEsaksana 19 20 विस दुषति एक किस, विस एक केस का गलागम जार खनलाव अभा का है दो कदूनों दो के लो के लो के लंगा आ गलाख विस किस परी भानों के लो कमाम सबस्के जासे की दोके बुटनेंगा, चाजीस, जए ठीक, पॉर्ट का उखावा, पॉर्ट का उखावा, पॉर्ट का उखावा, पॉर्ट का उखावा हुआ, जोट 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 का और जया ने शरी को गट्राफ के? ओर ग्याने सरी को डौरे कत्रास के दौरे कत्रास कुदुआँ और गोई कत्रास होनो स्विप्पित प्रास समस्तने हैं सब चलो SKPT, R4SKPT, और जनलाद, गैस बननाद ये सब प्रास इसको है प्र इसकी पोटेंस है 24 24, 25 कई काई के हाथ बहुट क्रास में उठ रहे हैं बाले उनको लोकित काई क्रास में बोटता भी है मास्की काई का जेख गहाँ, उनके हाथ बाब बाब बढ़ता है तो एक से ज़ादा क्रास भी है इसका मतलब ये है ठीक है, अभी ये जो छोटे बच्चे यहां सब बैठे हैं, इनका कुछ प्रास है, हैं, छोटे-छोटे बच्चे जो है, कम उपर ये बच्चे, एक प्रास हो सकता है, गूख नहीं लगती, खाना नहीं खाती, जेवन नहीं तरके, ऐसे कौन खान है? गूख नहीं लगती, खाना नहीं खाते हैं, जेवन नहीं करते हैं, बार-बार उनको मार-मार के जेवन करना होता है, ऐसे कौन-कौन हैं? दो पीज़ने हैं, एक तीर, एक शाट, पाँच, छे, साम, आठ, नो, दस, बारा, चोड़ा, सोना, आपके हैं? ओ, इधर, सबक्रा, सबक्रा, ऐसे विध्यारती हैं, जिनको बिल्कुल भूप नहीं है, या तो जबज़स्ति उनको खिलाना पाँ, ठीक है? अब ये बोड़ा आगे ज़ने, संदास में प्रास्पिस कुस्ता है, पोड़ साथ नहीं होता, बहुत तदीर होती है, एक दिव स्ट्रिंग होता, दो जिवर स्ट्रिंग होता, ऐसे कुछ है, नहीं है, चलो बहुत नहीं है, लगमी का प्रास, लगमी, कोई है, एक, और कोई, दो, तीन, लगमी के प्रास में तीन हाँ, अज़ा और मैं पूछ रहा हूँ, सर्दी जुका, सतत नाग जहना, सर्दी होना, बार बार सर्दी होना, उगये जाहा, सर्दी जुका, ठीक है, ग्यारा, सर्दी जुका होता, आंकों का होता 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 11-14, 17 छीक है, 70 लोके को उखता, इक है गुरू झेस हो गए, अचा है येे पाओ का प्रास है इसको क्या बोजेगा वा ताचनी, ताचनी का गुखावा और इसमें चीरा पड़ना है, ये इस किसको प्रास है पाइचनी का गुखावा और चीरा पड़ना पैटाबिस पक्से जाना अभी कर सक्षके जाना नाकी का बताब अपर और एक आखरी मैंटी आखरी मैं 13 आखको लादाया के गोलना केश दलना यह पक्से जाना चलिए बात कतम हुई कि अभी मैंदज जी आखको दमा अस्थमा स्थमा श्क्रणा ऐसका प्रस कोई आई ताइको है इस पीट का प्रस कमर भुखना कमर भुखना कमर भुखना है सबसे ज़्यादा प्रांस पाया हम सबको को केश बने का सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर पर कमर दुखने का तीसरे नंबर पर मैं देखा खोड दुखने का फिर दुखने का ऐसे करते करते बारा पंदरा हमको रोग हैं और भी हो सकते हैं तो बात अब यहीं से शुरू करते हैं परिवाटा हमारी आदर्श परिवार की है सब लोग निरोगी हो तब परिवार आधर्श हो तो सबसे तले यहीं से बात शुरू करते हैं कि हमारे रोग कैसे चीफ हो यह समों अगर आपको हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते जसनर उसी का काम को करें नहीं सकते अपना भी नहीं कर सकते अगर मान वो कमर का बहुत दुखावा है तो अपने काम में कर पाएंगे हम बार बार जुखना उटना बैठना नहीं होगा बोड़े लुखने का बहुत रास है तो हमारी काम हम में कर पाएंगे समाज का चाहिए तो पहरा काम आज हम ये करेंगे कि ये जितने भी रोग हैं इसकी चिपिक्स का हम करेंगे इस रोग से मुक्त हो जाएंगे उसके बाद हम धूसरों को इसी रोग से मुक्त करने का प्रयास करेंगे तो हम आधर परिवार की तरफ बढ़ेंगे जीज है inside ॅब आुश्णनू करते हैं कैसे चीप होगे ये सारे लोग हमारे तो आप बुलिए बॉक्तर के पागे घर हैं है ना आप मेंसे कौन-कॉन दॉक्तर की ला ले रहे हैं खा दू जाइए ले ड़ाए डॉक्तर की ऊस्पॉन कंख फ़ा रहा है कि एलो करती की दॉक्टर की और सब्सक्राइब कर दो बाते आप याद रखती है कि दॉक्तर के पास जाके इलाज करने के लिए पॉइस के लगते है और पॉइस के लगते हैं तोरे में लगते हैं तोटा सा कुछ जरी भीमारी आजाए तो हज़ारों रोतर याथ थोड़ा भॉखार आजाए आट दस बजार का प्रस्टा हो जाए जरीब आज़ी नहीं कर सकता है जिसके पास पैसा है श्रीमन के वो तो कर सकता है मैं आपको कुछ ऐसे इलाज बताता हू जो बिना पैसे के आप प्रस्टा है डॉक्तर के पास ना जाए पैसे आपके पास खर्च करने को ना हो तो भी आप वो इलाज कर सकते हैं आप वो लिखना आपके बास कारिक्टन है एक एक आजयार की बात करूगा एक एक प्रोप की बात करूगा और उसका इलाज आप अप कि बिना पैसा खरिए दो, सबसे पहला, सबसे पहला, उपर सु शुरूप है, दोके दुखना, सिर्ट का दर्द, अब इस दोके दुखने का दर्द जिनको भी है, ये दर्द की अपने घर में, स्वयन पाफ घर में औशब है, बहुत अच्छी औशब है, और स्वयन पाफ घर में जो आउशब है, वो बिना खर्चे की है, ज्यादा परसा खर्च नहीं होगा आपका, आरावारी से आप उसको, इलाज के रूप में, उप्योग कर सके हैं, अपने स्वयन पाफ घर में, नहट है, नीट, कौन सा बना, जाला, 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 जा प्रफिताता गलार में आयोगी यूकमीत है यह है नहीं है तो बहुत अच्छा जिसके घर में है वो तुरंट पिकाल दो क्योंकि यह जो आयोगी यूकमीत है न यह दोके दुखने के लिए सबसे खत्म लागा है जोड़ी यूकमीत खाएंगे सब को दोके दुखने के लास आज देरों को कल होनेगा यह आयोगी यूकमीत है न शरीर के ब्लड प्रश्न को बढ़ाता आपने सुनाए एक शब्द, ब्लग, प्रेशन, डिटी, रख्त का दबाओ, तो आयोगी यूट मीट जास्ती खाओ, तो रख्त का दबाओ बढ़ेगा, रख्त का दबाओ बढ़ेगा जो दोके दुखने का काम होगा ही, इसलिए सबसे कहला काम ये करूआ, कि जिनको दोके द निर्मा का हो लगी सी का, अलगलग नाम से आता है न, काटा का नमर, निर्मा का नमर, या चैप्तन कुप का नमर, सब आयोगी यूट है, जो मीट पर लिखा है, आयोगी यूट, वो धर्द मतला, क्योंकि ये मीट के ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ेगा, और ब्लड मराजिमे दकने का न, क्यों गर्द में आता है, यिसको सिंदा लवढ प्रेश, सिंदाल में दकने, और ओप्रशना, क्यों पक्तवाला आता है, क्योने अधे CHs, सफेध होता रहा, वो मीट धर्मे लवढ रहेज़र, सिंदाल तर्धन, संदावन, संदाला, प्रद आता है, पादे लोग, पादे, पादे लोग, आपने रेगा नहीं काला नमग, ये नमग ना, ये दो नमग जड़ना, एक तो स्टेंड़ और एक तो कानग, ये दोनों नीट जो भी खाएगा, उसका जोटे गुटने का अप्रास देसे ही करें, पुटने आया, सेगा उमी, तबादे मिलता है, फोड़ा मेहगा है, क्या वहाँ, 10 रुपे किलो, 20 रुपे, 20 रुपे किलो है, लेकिन चलेगा, अपने स्वास्थिटे लिए तो 20 रुपे किलो कोई ज्यादा बढ़ी दखन नहीं, तो आज के बाद, आप जब अपने घर जान तो दर्का मीत बढ़ना पढ़े, दोके का अत्रास दूर जिसको करना है, वो मीत बढ़ने पढ़े, आप सेदर लवन खाना शुरू करें, कैसे खाएंगे, दाल में, सबजी में, भाजी पावडा में, सब जगे खाएं, कीते हैं, और जिनको बहुत ज़्यादा दर्क है, ब पानी में मिला, सेदर मीत खोड़ा पानी में टाना, ठीक है, फिर इस पानी में खोड़ा गुर्ण मिलाना, गुर्ण, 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 बजाम में दो तरह का गुर्ण मिलता है, एक है बहुत सफेद, और एक है धोड़ा काला खाना, जो काला हो क्योंकि सपेद गूर में निर्मा वाशिन पाउलर दिला तो जास्ती सपेद गूर नहीं खान तो जो थोड़ा काला है चौकुलेट की रंज जैसका गूर आता है वो तो अच्छा तो सेदव मीट ले लिया सेदव लमन फोड़ा सका गूर एक किलाव पानी फोड़ा सका कि अपने धर में एक सोडा होता है सोडा जांते खाने वाला सोडा वास ये तीन चीज़ें हैं सोडा खाने वाला नमक सेदव और वोड़ा सका गूर ये कीलों मिलाज़ एक गिलास पामूरे रोज सकारी कोई भी पीले अमुशा पोड़िव तो दोके दुखने का स्थ प्रा पास आपको ना हो इसके लिए ध्याद ही रखना है कि हमेशा जैनिक जीवन में सेदव मीख मीख नहीं खाना हुआ खड़ा मीख सेदव मीख खड़ा मीख है अब ये खड़ा मीख आता है बजार में जिसको आयोडिन युक्त नहीं किया गया वो चलेगा लेकिन समुत्र के पारीका अज़ा होवा है तो तक्लीक है अगर फट्थ वाला है तो अच्छा है लुक्ते माले से पूछना तहिए समुत्र के पारीका है वक्ति दरियायरीक मीख माही कले ही खड़ह वारत के बारे में a को साल और भारत सभण एसमुरत सेदमीर के खाड़हों है महात्मदान्दी के आगे के बाब उन भी सथ्या वगर हुए तो समुत्र के पादिए का में खाना दोगों में शुरू किया और उसके बाद प्यारिय उसके से मिरुआरिया भी इंतिक। लोग जोगन्य ना का 2100 सही। कर दिये था रहे होता है। जूदू का क्रास इतना हो गया है कि एक लाग में से 10,000 है। यह मीऊन्ग के कारण हुआ है। तो आपके दरक हमीऊत बदलना है। आपको कांप्यादरना है। शेन अमीऊत लाना है। ताला मीट लाना है, और यह आओँजी ये कमीट हताना है। खड़ा मीट लाना है, इससा अववा मीट कभी दूपीओख करना नें। ठीक है? और एक जाओधी, आखनी जाओधी, महराश्तमें में देखा है, ये एक परंपरा है। हम खाना जखाते हैं न को भूबीट उपर से गाल, यह परम्परा धुबर कुलानी है, यह तब भी परम्परा है जब सेदा मीट काम ने आखा था, तो सेदा मीट को उपर से डाला जा सकता है, आयोगे युक भूबी उपर से डाला तो सक्यानाश होने लिए शरीर का, तो आप महराथ पुने जब धोजन परुषते हैं किसी भी आपके महमान को या अपने लिए तो थाली में तो मीट तालते हैं ये कभी डालना जब वो सेजब मीट हो अगर आयोटी लियुक मीत आपने डाल दिया खाली में तो वो तो माया जाएगा जिसकी खाली में आपने डाले अगर उसने उखा के डाल दिया तो और तकी क्योंकि मीत को बिना पकाई हुए भोजन में अगर डाले तो वो जहर होता है विश होता है मीट विना पकारी अबिद्ध भोज़त में डालें तो विस्फ है जहर है उसको पकना चेहिए पैसे पकना चेहिए आप बरण बनाएं नाथ इसका में आप में डाल दिया फिर उबल गया वो मीट तो ठीख है लेकिन बरण बनने के बाद आपने मीट डाला उसको गरम नहीं हो कि अधिक प्रश्र बोड़ेगा तो दोपी का दुखावा होगा इसलिए ब्लड प्रश्र आपका ना पड़े इसके लिए यह उपाय आपको करना है थाली में नीक अगर दाने उसने जब लीट हो नहीं तो यह आयोगी नहीं तो नीक कभी दानना है इसलिए क्लियर गोड़े का क्ला दूर आए ना जिनको ज्यादा प्रास्त है उनको और अश्र दी लेगी एक तैस्के लिए एक गिलास पाई फोरकी और वाड़े और चांग दाना होगा तो जिनको ज्द्र-दोटे काई लोड़े ग्लाश्य ना चानग जंगा पानी प्रश्र लाश्र सब्सक्राइब और फोला सा खाना सोड़ा मिला के सुरस्तुवर्पी लेना एकी मिनट में जास्ती से जास्ती जो मिनट लगता है लोगे लट्रास के चंग आई हो अब दूसरा जो बहुत विमारी है सब को केश करना को आपको केश अगर गेरो रहे हैं बान बहुत रहे हैं तो आपको क्या उतावी करना है क्या इलाज करना है उसका जहले इलाज आपको यह करना है कि सबसे पहले शेंपू आपर ना बन शेंपू कॉन सा जिसका जायरा तीवी में आता है सिर्फों करो मिल्म Numbers Pizza कि से जिसे यह देटा है कि इस वाद बूले क्पों हिंदुस्कान बोइए पिए इसके शाहिय कहता है यह आप बापरते हैं, पेश गंदना इसी से जास्ती होता है, आप बोलेंगे क्यों, खारें बताएए, आप मैं शैंपू बनते हुए देखा कभी? नहीं, तो आप बापरते क्यों हैं? आपको बाइटी है, शैंपू बनाने में कौन सी वस्तू लगती है? कोई भी ताइटी ह नहीं, तो नहीं बताता हूं लिफ्ल आका। शैंपू बनता है जिस केमिकल से उसका नाम लेखो। शैंपू जिस और बनता है, जिस रसाइंस के मिन वनता है उसका नाम लेखो। जोब भी जोबी जिखियार की लाश्चि में जगेनी फुड़ा जगेने फुड़ा सौरा सगेने फुड़ा सौरा ना फुड़ा कुझे तुरा खुड़ा जब एक अधनी गुटन दो अध्या बसक्ता कुड़ा में जब दो आज़ो सब्सक्राइब करें। मुलिये देटकाराइब कुछा। लारेन स्कनीश्य के लाएन। यह जो रहा हुआता हुआ। यह जरे। मैं विज्यान का विज्यान के लिए एक बार मैंने परिक्षन करने के लिए प्रयोक शाला में पहले वज्यानिक था प्रयोक शाला में काम करता है तो शेंपू बनाने वाला जो प्रयोक शाला में काम करता है तो शेंपू बनाने वाला जो प्रयोक शाला में काम करता है अच्छा है या पराब। तो जब उदर को मेरे इंजेक्शन लगा दिया तो तंद्र से सफ्ट्र मिनत के बार उदर मर गया। तब मुझे पता चला कि ये इंजेक्शन ना थोड़ा सका कहीं कर देके उदर को लगा दिया। वो भर गया। फिर ना थो थो जब उदर को गया। तो उदर का तुम अपने को लगा बशिए तुम भी मर जाओ। मेरे इसकीरियस कांटिस्ट थे जो मेरे गुरू जब उन्हें थे उन्हें आखिप्ति तुम खुद लगा हो ये इंजेक्शन तुम भी मर जाओगे। जब उचा कैसे बढ़ जाओंगा, तो रहता है यह विष्ष है, स्लोडियां लॉर्णिस तुट्टेक्स और यही स्लोडियां लॉर्णिस तुट्टेक्स के शेंखे बनता है अब वो शेंपो आप बाल में लगाएं तो बाल आपके गुच्षे के गुच्षे तूट्टेक्स के नीचे आए कोई पिशेंपों से बाल दोएंगे ना भूप बाल दोएंगे क्योंकि यह स्लोडियां लॉर्णिस तुट्टेक्स का करता है विसका नाम है यूजिया यूजिया अने राशाई में खबी, यूजिया है ना यूजियाँ पानी में डाल दो, फिर वो गल जाएगा फिर उस पानी से बाल दो दो, सब बाल एक साथ गूब्द कीया हो, एक ही बार में सिल्ख टकला यूरिया में इतना ही विश्ष है जितना सोडियम लॉरेल्स सल्फेट में है बस थोड़ा अंकर है यूरिया एक बार में टटला करेगा और ये सोडियम लॉरेल्स सल्फेट तोरे दिल बात करेगा आपको बाईटी है आपके जो बाल हैं ये हर दिवस एक हजार से जास्ती लिकलते हैं बाईटे बर्मान ने ये लिसका बनेगे आपका जो सेर है न इस पर रोज एक हजार नए बाल आते हैं देख चौदीस कास में जवाब शूरकर दूसरे बर्मोटे हैं एक कास शुरू करके अगले एक कास मनें एक जिवस पूरा हो जाए एक हजार नहीं बात आते हैं तो भगवान ने बाल जास्ती देने के लिए एक जवस्ता बनाई है अपने सिर्व में एक केमिकल है उसका नाम है मिलेजिश ये केमिकल बाल को सिर्व के बाहर निकालने वाला केमिकल है बाल जो बच्टे हैं तो इस केमिकल के कारण बच्टे हैं ये केमिकल छोटे बच्चों में नहीं होता है जो एक दिन के बच्चे होते हैं दो दिन के तीन के तीन महीने तीन साल तक ये केमिकल बच्चों में जास्ती नहीं है उसके लाद ये केमिकल बनना शुरू होता है औ यह सब काम मेलनिन नाम के पैमिकल के ताज़क होता है। अब यह तो शेंपू है, वो क्या करता है? यह मेलनिन का नुखसान करता है। तो जितना जास कि आप शेंपू वापर करेंगे, मेलनिन उतना कम हो जाएगा, मेलनिन जितना कम होगा, वहाँ उतने कम होगा। तो क्या गरना है? शंपू वापरना? नहीं तो शंपू वापरना बन केश गरनी की कमस्या योगी ताई और आई को है उन्को शंपू वापरना देखी अब च्रिका क्या गई अपने घरने है रीठा रीठा जाएंसे? रीठा को क्या जेति में और की? सुनाएं ये तीनों खरीदना रिठा शीका काई आंगला तीनों खरीदना और इसका अनुपात बनाना कैसा अनुपात बनाना एक भाग आंगला दो भाग रिठा तीन भाग शीका काई ऐसे खरीदना एक भाग का मनें 100 ग्राम आंगला 200 ग्राम रीफा 300 ग्राम श्रीककर यह तीनों खरीदना है दूपने सुखाना और 8-10 दिन सुखाना खुब अच्छे से सुखाना फिर उसको कूटना पाउडर बनाना पीसना पीसने के लाग वो पाउडर को बाट्री में भर्जे रखना फिर आपको जब बाट्वने का है तो यह समय से एक चमस पाउडर लेना एक किलास गरम पाणी में राट्री को डालना सकारी हो पाणी से बाट्वने यह तरीके से आपको बाट्वने जीवन परियंग आपको कभी भी खेश करने का समस्या नहीं आए क्या करना? आंगला दूसरा? नहीं नहीं रीठाँ पिर तीसरा? श्की सब्सकरण आंगला कितना? एक भामाने? सोब्सकरण रीठा कितना? दोद्रम पुरा रीठा और्श्की का गई कितना? सीजब्सकरण तीनों बाबावार में मिलता है पंजगाली की दुकान से मिलता है, पिराली की दुकान से मिलता है, खरीद के सुखाना, भूपने करें, दस दिन, पंगले दिन, जब ये खूप सूप जाएगा, इसको पीस ना, कूपना, और पीस लेगे, फिर बाटिये में बढ़के रखना, ठीक है? अब ये ही आपका स्थ हो रहे, रोज एक चर्माच इसमिया से लेना, एक लाज जर्म पानी के बाच्चुरी को भिगो देना, सकतारी उठकर उस पानी से बाव भूप, तो केश गल्ले की समस्या बने, ठीक है? और एक स्थोटी सी माहिकी, केश गल्ले का सबसे बढ़ा काराण है श्रेंपू, उसक इसका एक आए, इसलिए आई और ताई को केश तब बहुत गल्ते हैं, जब उसके शरीर में एक केमिकल की बहुत कमी आती है, उस केमिकल का नाम है केल्शियम, जो भी आई और ताई को शरीर में केल्शियम की कमी आएगी, तो केश बहुत जलेगे, ठीक है? ये बात लिख ल हुआ हुआ कि ओंपने घुछ ऐसे जब इसक्राइब तो पहाई हुगा तो तक तो ट्रूंदेंगे डूसरी अब ही आफ है जब शरी को कैल्शियम नाम का देंगर बहुत पन होगा तब जब शरुआ को पारेगे तो सबस्के जास्ती केल्शियम है गाए के दूद में, गाए का दूद में, मशीन नहीं है, गाए के दूद में, मशीन का दूद है ना, उसमें केल्शियम जास्ती दूद, है जास्ती दूद, सबस्के जास्ती केल्शियम है गाए के दूद में, और सबस्के जास्ती किस गाए के दूप में सबसे जाले किस में किलला गाय जींगे जिसका दूप कन है ुसमें कैलशियों सबसे जाते हैं तो किलला गाय का दूप kी ना रोण घर्षुर्षा ह PUB के बना बना कम हो रख डूप मरदा तो और किसमें कैलश्ण आता है गाए के धूट से बनाए हुए गडही ने हैं धूट से भी जास्ती तेल्शिय마 गाए का धूट है न उसमें समझे और एक घ्राम केल्शियम है एक लास धूट है तो उसलिए एक लास धूट को धरी बना देंगे तो तेल्शियम दस्ट वह जाता तो देशी काये के दूख का गही खाएं तो केल्शियम उसना परको गही खाएं और गही से भी दस्पर जास्ती केल्शियम है ताख में ताख है न तो ताख में ताख से भी दस्पर जास्ती केल्शियम है तूख में अच्छा ताग आप तूप के लिखने और एक चीज होती है लोगी तो ताग के बाद लोगी ने लोगी से दसपड़ जासकी तूप इसका मारी यह है जो भी आई और ताई को पेश गर रहे हैं वो गाई यह जूप का तूप खाई जासकी तूप का यह पेश गरना बने आप तूप ही हएक ड ऑप तो जोगी खासके तो जोगी खासके ताग की से जही खासके दूप केुए यह लोटा घ confession is अच्छा और और किस किस कीज में केलिषों है केला दुई में ब्रकूर केलिषों, तो केल लेकों ब्रकूर केलिष है और किस्तमे है रोगी दो और किसमा पना कैसे खाना चेंसे केंवे ऐसके बनाको बनानो कि इसे घुन कुछेटशे सबहते हैं इकषाशे घना चिहाइइ म और केशियों किसमें है दालिग, दालिग के अरस्पी नाव बहुत केशियों है, और केशियों किसमें है पपरिया, पपरिया उसमें बहुत केशियों है, और केशियों किसमें है ग्राप्षी, बहुत केशियों है ग्राप्षी, मनका भरपूर केशियों है उसमें, मादाम बहुत केंशन है कि मुंकी राओं मुंकी राओं बहुत केंशन है हरेवपत्य की भाई तालक, मैठी चबली भरपूर केंशन है और गाजेहर हैं गाजे ज mày, उसमें बहुत कैम्शियम है, मुली में बहुत कैम्शियम हैं। पूरा में बहुत कैम्शियन, ये सब कैम्शियं की छीजह पाँ में चौना खाते हैं, बस्वो ही आस है, जो भी आइओ अपलीकों ढूफ नहीं है एदेबी नहीं, पांक नहीं, लोगी नहीं, कुछ नहीं? अधरीबी है। क्युक्थी धरीपी है। क्युक्रिक्षियों उन्तों चाहिए, तो सबस्के सदस्का है चूना! पां मेखाते हैं, क्यों ज्यूँति उन्तों खाणा। चूना तो चूना है केल्शियम की पूरती जैसे वह जी बाल बहुत महजूर दो बाल गलना ग्रिंपूर बने ठीक अब दो माहिती हो गई तेहले माहिती हो इस शैंफू अपर नहीं तो बाल गलना का रिका शीका का या अंगला अगर बाल गल रहे हैं, घिर रहे हैं, टूक रहे हैं, तो उसके तीम कारण है, पहला मैंने बताया, शहरी कुपा पर जिबन कर देंगे, बाल गिलना कम हो जाएंगे, रीठा की का कई आमिय से बाल गोना, दूसरा केल्शियम की पूर्थी करना, ताकि शलीर केल्शियम की पू बाल गिलेंगे, रट की कमी, लोग कहते हैं अनीमिया, एनीमिया एक रोग है, जिसमें रट की कमी होती है, रट की कमी अगर शरीर में है, तो बाल जरूर गले हैं रट की सबसे जास्ती बड़क शरीर में जो वस्तूओं से होती है आयुक का रस लिएगे रख्ट की कमी दूर हो दूसरी वस्तू है जिससे रख्ट की कमी दूर होती है मनुप्ता रोज मनुप्ता कहेंगे रख्ट की कमी दूर होती है और रेक्ट की कमी दूर करने वाली एक वस्तू है थेला और रच्ट की कमी दूर करने वाली एक वस्तू है पॉपई और रच्ट की कमी दूर करने वाली वस्तू है ज्रांश रच्ट की कमी दूर करने वाली और एक वस्तू है मुंग की दाली बुरी देख करने नहीं बताई मसूर की दाली और रट्ट की कभी दूर करने वाली एक बहुत अच्छी वस्तु है शेख दाना और रट्ट की कभी दूर करने वाली एक वस्तु है फुटाने और रट्ट की कभी दूर करने वाली सबसे अच्छी और सबसे सबस्ती वस्तु है गुड गुड केल्शियम की पूर्ती शरीर में हो जाए तो केश कलना बंद हो जाए और आखरी माईती शेंपू वापरना बंद हो जाए तो केश कलना बंद हो जाए तमझ में आया? आया? नहीं आया तो पूछनों अभी दो समस्याओं का समाधान हुआ एक तो दो केश कलना बंद हो जोड़ों के बाई ले अगर कुछ पूछना है को पूछो करांटी में पूछो को हाँ भाजी पाला जिसको आप करते हरे पस्ते वाला सबना पाले करते हैं सबना डिटेंडिक भी है हाँ अभी पुरी देख में बात करें पहले बात हो गए इस पर प्रश्प करेंगे तो मुझे पता के लेगा आपको समझने आया या नहीं आया इनका सवाल एक तरह से माहिटी है कि हम केल्शियम को शरील में भारण कर सकें इसके लिए और एक टेमिकल की ज़रूरत है इसको विटैमिन D12 के रूप में जाहते है विटैमिन D12 कहां से आता है यह भी फॉलिक एसिट का बाई प्रोड़ेक्ट है पॉलिक एसिट कहा है इनका यह प्रश्चन है कि डॉक्टर कहते हैं टेलशियम पढ़ाना विटैमिन शरीर में पढ़ाना तो गोली को खाये शरीब है अरुन गोलियों को खाये ऐसा क्वार चक्पू के अंग्षन है उनको कमिशन मुलता तो जास्ती बोली भीकेगी जास्ती कमिशन तो जास्ती डॉक्टर करोड़ोपती ऐसा है तो इसलिए मैं कभी भी किसी को कहता हूँ कि केल्शियम पढ़ाने के लिए बोली बत्खाना पर्लिक एसिट पढ़ाने के लिए बोली बत्खाना बीटैनिंस बढराने के लिए गोली मत खाना। बरवान का दिया हुआ थो केल्शयम गिटैनियन हमारे पास है। वो खाना। बरवान के किस पेलिया है लाजी पाल्डा सब्लै कैलिशयःम, सब्लै गोल्य केस तड्य हैं। système गोलिक खाना। जूर में सबसे ज़्यादा ड़ी में, ताक में, लोली में, तूफ में, भरपूर है, तो किसका ही सब्लूर योग कर जा है। गोली नक्षा, क्योंकि गोली खाने का कुछ लाभ होता भी नहीं है, ऐसे जाते हैं लाभ उतना होता नहीं। अब एक एक करके आगे बड़ते हैं। अभी कहला प्रखणी ये लेके हैं, पांड्रे केश। क्यों होते हैं? किसीमें मąż पूढ लाए, बच्छों को पांड्रे केश क्यों होते हैं, थि को आप मुझणता ही. पांटर केस होने का कारण जाने लिए केश होने काсь। ऑणिेट पल्डम आने आपको एक नाम बोला था जी चाह का याद होगा आपको मिलैमीन शेमिकल है जो हमारे व्हाख्ट में होता है फीड है। जब ये व्हेक्ट में जास्की होता है मिलैमीन तो बाग एक जाब अकाले होते हैं ज़ियर क्वेशिद होता है तो ज़ियर बोल गकाले होता है का किसी व्यक्ती के परिबार में बहुत बंड़ कंगले सुमें जैसे झाल झाल